असलाम लेकम कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूं आप सब ठीठाक होंगे आज मैं बना रहे हूं बहुत ही जबरदस तंदूरी चिकन वो भी ओवन में आप चाहें तो इसको ग्रिल पैन पे भी बना सकते हैं और नॉर्मल पैन पे भी तो चले आई बनाना शुरू करते है तंदूरी चिकन बनाने के लिए हमें जो चीज़े चाहिए वो आप नोट कर ले चिकन के लेकपीस हमें चाहिए मैं चार अदद इस्तमाल कर रही हूं और ये लार्ज साइज की हैं आप देख सकते हैं काफी बड़े साइज के हैं ये आयल हमें चाहिए तीन टेबल स्पून अदर कलेस्टन का पेस्ट हमें चाहिए डेटी स्पून चार टेबल स्पून हमें लेमन जूस चाहिए किसी भी ब्रेंड का तंदूरी मसाला हमें चाहिए तीन टेबल स्पून भार के अगर आप इसे ज्यादा स्पैसी रखना चाहते और इसमें आप औरेंज फूट कलर भी इस्तावाल कर सकते हैं ताकि इसका अच्छा सा कलर आजए और चिकन की सारे पीसिस पे हम डीप काट्स लगा लेंगे मैंने स्टार्ट में आपको चार लेट पीस पताए हैं लेकिन बाद में एक और एड कार लिया है टोटल ये पांच लेकिस है और तकरीबर ये दो किलो के आसपास है इसी तरह में सब पे डीप काट्स लगा लूँगी सब पे डीप काट्स लगाने के बाद अब हम इसको मैरिनेट करेंगे लेमन जूस अधरक लहसन का पेस्ट तंदूरी मसाला आयल इन सब को डाल के अच्छी तरह से हम इसक मिक्स करेंगे जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं बिलकुल इसी तरह हमने इसको काट्स के अंदर तक मसाले को लगाना है बहुत कम एंग्रीडियंट्स है और ये बहुत टेस्टी बनता है आप इसको ज़रूर ठाय कीजिएगा अच्छी तरह से मसाला लगाने के बाद इसको मैं मेरिनेट होने के लिए छोड़ दूँगी एक गंटे के लिए अब चाहे तो इसे ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं क्लिंग से कवर करेंगे और एक गंटे के लिए छोड़ देंगे एक गंटा हो चुका है क्लिंग को हटाएंगे और मैंने इधर एक बेकिंग ट्रेल ली है उसके नीचे मैंने फॉाइल पेपर लगा के और उपर मैंने जाली स्टेंड रख दिया है और इस तरह लेक पीसीज को हम इसके उपर अरेंज कर देंगे ओवन को मैंने प्री हीट कर दिया 250 डिग्री सेंटी ग्रेट पे उपर और नीचे वाला राड आन है 15 मिनट मैं एक साइट को दूँगी जितना अक्सेस पानी होगा वो नीचे ट्रे में जाएगा और ये देखें 15 मिनट एक साइट को हो चुके है अब मैं इनकी साइट चेंज कर दूँगी और दूसी साइट को भी हम 15 मिनट देंगे 15 मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसके बहुत अच्छा सा कलर आ चुका है अब मैं इसकी दुबारा से पहले वाली साइट कर दूँगी और इसे भी हम 5 मिनट देंगे ताकि इस पे अच्छा सा कलर आ जाई ये दे देख सकते हैं चिकन हमारा बहुत ही जबर्दस जूसी और मज़ेदार रेडी हुआ है आप इसको जरूर चाय कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कि आपने ये चिकन बनाया तो आपको कैसा लगा आप इसे दापतों में भी बना सकते हैं और इसको अपनान के साथ तंदूर की रोटी के साथ किसी के बसाथ भी सर्फ कर सकते हैं अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मुझे कॉमेंट्स करके जरूर बताइएगा मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा इसे अपने फ्रेंड्स और फैमल में रखे मुझे अपनी दौाओं में याद रखिएगा मेरी नेक्स्ट वीडियो तक के लिए फिमान अल्ला